कॉंग्रिस प्रिदेश अदेश कुरेंड महराखा कहना है कि जल पांच लोगसबा सीटों पर उमिद्वारों की नाम का एलान होगा अभी एक दौर की चर्चा और हो सकती है और हाई कमान से चर्चा के लिए वो खुद और नीता प्रितिपक शेश पालार अगले दो तें दिरों में दिल्ली आ सकते हैं जल्दी हो जाएगा सीजी की कल बैठक हुई है चाय राज्यों में कल गहन चर्चा भी हुई है और पार्टे हाई कमान ने सबकी व्यूज ले लिए हैं उनको नोडाउन किया गया है और जल्दी पार्टी अपने नेने सुनाईगी रूदर प्रियाख नगरासु गाउ में पिछले एक साल पीने के पानी के सासी चाय के पानी का भी संखड बना हुआ है जिसके बाद लोगों ने ब्रदर्शन किया लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई गाउ वालों का कहना है कि जब से रेल परियुचना का काम शुरू हुआ है ताबसे पानी का संकर्ड यहराने लगआ है गाउं के लोगों ने शेत्री विदायक पर भी हम देखी कारूप लगाượng लगा है गाउं के लोगों का कहना है कि अगर उनके समथ्या का समधान नहीं लेकिन मीन प्रॉब्लम हमारी शिचाई नहर की है रेलवे की वो जोसे सारी नहर प्रैक हो गई है और वो पानिया भी ने पा रहा है दो फसल हमारी खतम हो गई है लेकिन अब जब हम यह चाहते थे कि 12 इंच का पैप पूरा घुलतिर गदरे से आये और हमारे गाहों तक उससे पूरा अच्छा हो जाएगा चोड़ बच्चों को छोड़ कर कि हमें पीने का पानी मिल जाए आज हम यहां जंपादर्वाब में हमारे डियम साब जी से मिले और हमने अब भी अबली के समुहां दे रखिया है उन्होंने भी अस्वासन दे रखाए कि जल्दी जल्दी इस सरकारी सिस्टम को अपनी ही जमीन से कब्जा हटाने में हिंसा जेलनी पड़ी लेकिन अब नैनिताल जिला प्रशासन सरकारी जमीनों पर कब्जे का खाका तयार करा है हाला कि पहाड में हो रही डेमोग्राफी चेंजिस भी चिंता का विश्य है वनभूलपुरा के बाद अब नैनिताल में सरकारी जमीनों पर कब्जे की खोजबीन शुरू हुई है वनविभाग से लेकर लोक निर्मान विभाग की जमीन पर कब्जेदारों की कुंडली निकाली जा रही है तो वही खामलेंट यानि के पट्टे की जमीनों पर भी होटल रेस्टूरेंट और कारुबार कर रहे लोगों पर प्रशासन की नजरे हैं सबसे जादा रामनगर लालकुआ के साथ खल्दुआनी की जमीनों पर जाच की जा रही है तो वही पहाडी इलाके में भी स्टाम पेपर में बेची गई जमीनों पर कारवाई शुरू होनी जा रही है स्टाम पेपर पर जमीने खरीदने बेचने के केसे सामने आ रहे हैं काफी कारवाईयां यहां हुई भी हैं अलग-अलग एजिंसीज के माध्यम से अपनी भूमे के संबंध में आगे भी ये कारवाईयां चलती रहेंगी कुछ एरियाज को चिन्हित भी किया गया है दरसल पहाड में लेंड माफिया नीजी जमीनों के साथ बहारी लोगों को आसपास की सरकारी जमीने भी बेच रहे हैं कई इस्थानों पर तो डेमोग्राफिक तक चेंज होने लगी है पहाड में हो रहे जमीनों के कब्जों और डेमोग्राफिक चेंज पर इस्थानिय लोग सवाल उठाने लगे हैं बहराल अगर जात सही से हुई तो कई लोगों के होटल रेस्टोरेंट से लेकर जमीने तक इस कब्जे में सामने आ सकती हैं न्यूज एटिन के लिए नैनिताल से विरेंटर बिष्ट की रिपोर्ट और यहां बक्त होगे एक छोटी से ब्रेका